हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Ankit Prajapati Trader आपका अपनी इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं फॉरेक्स का fundamental analysis. तो आइए दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। ये हमने इन्वेस्टिंग डॉट कॉम को लॉगिन कर लिया है। यहाँ पर हमें टूल्स में जाना है और इकोनॉमिक कैलेंडर पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमें दिस वीक पर क्लिक करना है, क्योंकि हम इस सप्ताह के लिए forex fundamental analysis करने वाले हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, सोमवार को उनतीस मई को यहाँ पर मोस्टली कंट्रीज़ में यहाँ पर हॉलीडे रहने वाला है, तो मार्केट में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पर मंगलवार यानी कि तीस मई में आप देख सकते हैं यूएसडी के लिए सीबी कंज्यूमर कॉन्फिडेंस का डेटा आने वाला है। और उसके बाद यहाँ पर बुधवार में इकतीस मई को हम देख लेते हैं मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई जो कि चाइना का डेटा आने वाला है। यूरो के लिए यहाँ पर दो डेटा हैं, जर्मन अनएम्प्लॉयमेंट चेंज और जर्मन सीपीआई। उसके बाद कैड के लिए यहाँ पर जीडीपी का डेटा आने वाला है और यूरो के लिए ईसीबी प्रेसिडेंट यहाँ पर एक मीटिंग होने वाली है। उसके बाद यहाँ पर यूएसडी के लिए अगर हम इंपॉर्टेंट डेटा की बात करें तो यहाँ पर बुधवार में JOLT job opening reports आती हैं, तो इसको आप देखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट डेटा है। उसके बाद अगर हम यहाँ पर थर्सडे में एक जून की बात करें तो ऑस्ट्रेलियन डॉलर के लिए रिटेल सेल्स का डेटा आने वाला है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और चाइना का एक डेटा आने वाला है, तो इसको आप देख सकते हैं। और यूरो के लिए यहाँ पर जर्मन मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डेटा आने वाला है, जीबीपी के लिए मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डेटा आने वाला है। तो अगर आप यूरो या जीबीपी में ट्रेड करते हैं तो इस डेटा को ध्यान में रख के ट्रेड कीजिएगा। देन उसके बाद अगेन यूरो के लिए यहाँ पर सीपीआई, ईसीबी और ईसीबी पब्लिश का डेटा आने वाला है, तो आप इसको देख सकते हैं। उसके बाद वेरी इंपॉर्टेंट डेटा यूएसडी के लिए आने वाला है दोस्तों, ADP non farm employment change, इसको आपको देखना है, और इनिशियल जॉबलेस क्लेम, देन उसके बाद आईएसएम मैन्युफैक्चरिंग और यहाँ पर क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बृहस्पतिवार में एक जून को ये डेटा देखना है। अगर आप गोल्ड के पेयर में ट्रेड करते हैं या फिर किसी भी ऐसे पेयर में ट्रेड करते हैं जिसमें यूएसडी होता है तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा आपके लिए होने वाला है, तो इसको बिल्कुल इग्नोर ना करें। देन उसके बाद फ्राइडे में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डेटा है दोस्तों यूएसडी के लिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं शाम को छः बजे तीन डेटा आने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एवरेज आवरली अर्निंग ये आने वाला है। देन उसके बाद non farm payroll very very important, उसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट रेट, तो ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डेटा है। तो दोस्तों यहाँ पर मार्केट में देखिए जिन जिन दिनों में वेरी इंपॉर्टेंट डेटा आने वाले हैं यूएसडी के रिगार्डिंग, मैंने आपको यहाँ पर शेयर कर दिया है। तो अगर आप गोल्ड में किसी ऐसे पेयर में ट्रेड करते हैं जिसमें यूएसडी होता है तो इस डेटा को बिल्कुल इग्नोर ना करें और डेटा को देखकर ही ट्रेड करें। डेटा को देखकर आपको मार्केट की डायरेक्शन का अंदाज़ा हो जाता है। देन इसके अलावा अगर आप गोल्ड का एनालिसिस देखना चाहते हैं तो इसके लिए हमारी दूसरी वीडियो है, तो आप उसको देख सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।